हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल cooking with Urmi में आप सबका स्वागत है और आज मैं बना रही हूँ तीसी पीठा या अलसी पीठा कर सकते हैं। ये मीठा पीठा होता है और खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाना बिल्कुल आसान है। अधिकतर ये पीठा बिहार में बनाया जाता है। बिहार की फेमस डिश है ये अलसी पीठा या तीसी पीठा कह सकते हैं। तो पीठा बनाने के लिए सबसे पहले हम अलसी ले लेंगे। तो मैंने ये 1 कप अलसी ली है और बिल्कुल फ्रेश है अलसी। तो अलसी को सबसे पहले हमें क्या करना है, भून लेना है। तो आप मेरे वीडियो पर बने रहिए ताकि आप एक एक स्टेप देखकर बना सके और सीख सके और एक एक स्टेप में बताऊंगी। तो एक कढ़ाई या पैन ले लें, उसमें अलसी डालकर गैस की फ्लेम को ऑन कर कर मीडियम फ्लेम पर हमें भून लेना है, यानी अलसी को रोस्ट कर लेना है। तो 4 से 5 मिनट लगेंगे अलसी को भुनने में और कुछ इस प्रकार हमारी अलसी भुनकर तैयार हो जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो बस ऐसे ही धीमी धीमी आंच पर भुनना है, हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं भुने। जब भुन जाए तो गैस की फ्लेम को बंद कर अलसी को हमें ठंडा होने के लिए रख देना है। जब हमारा अलसी ठंडा हो जाएगा तब हम इसे हम पीस लेंगे। तो पीस कर बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है, हमें इसे दरदरा सा पीसना है। तो चलिए पीस लेते हैं। तो फाइनली मैंने अलसी पीस ली है और देख सकते हैं बिल्कुल दरदरा सा मैंने पीस कर तैयार की है। बिल्कुल इसका पाउडर नहीं बनाना है, हल्की दरदरा पीसना है, इस बात का खास ध्यान रखें। तो फाइनली पीस चुकी है अलसी और इसे मैंने कटोरी में निकाल लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे खास चीज़, वो है जो गुड़। गुड़ हमें बराबर क्वांटिटी में डालना है। 1 कप अलसी लिए हैं तो 1 कप गुड़ डालें। इससे क्या होगा, मिठास बिल्कुल बैलेंस बनी रहेगी, ना ज़्यादा मीठा लगेगा ना फीकी रहेगी, बिल्कुल सही रहेगी। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो थोड़ी और ज़्यादा डाल सकते हैं गुड़। और जब भी आप गुड़ डालें अलसी में तो ग्रेट कर कर ही डालें, यानी कद्दूकस कर कर या फिर छोटे छोटे टुकड़े में काट कर, यानी गुठलियाँ नहीं रहना चाहिए गुड़ का, तो आप ग्रेट ही कर लें और अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। तो इसके लिए मैं आटा लगाऊंगी। तो ये मैं 2 कप chawal ka aata ली हूँ, चावल के आटे से ही बनती है। और हल्का गुनगुना पानी लेना है। तो हल्का गुनगुना पानी से हमें आटा को लगाना है, यानी सॉफ्ट आटा लगाना है, हार्ड नहीं लगाना है, सॉफ्ट ही हमें आटा लगाना है। तो जैसे हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं ना, chawal ka aata का जब रोटी बनाते हैं तो सॉफ्ट लगाते हैं, बिल्कुल ऐसे ही हमें लगाकर तैयार करना है। हाँ, कच्चा पानी से बिल्कुल भी नहीं लगाए, यानी हल्का गुनगुना गर्म पानी करके ही आप आटा लगाएं और सॉफ्ट लगाएं। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालें, नहीं तो आटा गीला हो सकता है, डो भी गीला हो सकता है, इसलिए लूज हो सकती है, सॉरी। तो इसलिए आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए ही आप सॉफ्ट सा आटा लगाकर तैयार करें। तो आप देख सकते हैं बहुत ही इजी recipe है, बनाना भी बिल्कुल झंझट नहीं है, बस छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। और देख सकते हैं आटा भी मैंने अच्छी तरीके से मसल मसल कर हाथों से लगा ली है। तो देखिए फाइनली, और देखिए बिल्कुल सॉफ्ट मैंने लगाकर तैयार करी है, ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं लगाई हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इधर मैंने मिक्स कर कर रख ली थी और इधर मैंने आटा भी लगा ली है। तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई में आधा कढ़ाई यानी पानी डालकर पानी को गर्म होने के लिए रख देना है गैस की फ्लेम को ऑन करके। तब तक इसमें एक उबाल आने जाए तब तक हमें पानी को गर्म कर लेना है। तो इधर छोटा सा हम आटे का लोई तोड़ लेते हैं और इसे हम इसका बॉल बना लेते हैं। तो बॉल बनाने के बाद इसे हाथों से दबाते हुए हमें इसका कटोरी बना लेना है। जैसे हम नॉर्मल आलू का पराठा बनाते हैं या कोई भी पराठा बनाते हैं तो कटोरी बनाते हैं, तो बस सेम वैसे ही कर लेना है। और इसमें हम फिर डालेंगे ये स्टफिंग जो हमने अलसी और गुड़ की बनाई थी। तो ये आप चाहे तो एक चम्मच भी डाल सकते हैं या दो चम्मच डालें। ज़्यादा डालने से क्या होता है, खाने में भी ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए आप थोड़ी ज़्यादा ही डालें। तो ज़्यादा भी नहीं डालना है, नहीं तो क्या होगा फट सकता है, इसलिए थोड़ी कम ही डालें, बिल्कुल भी ओवर नहीं डालना है। तो बस इसे हमें बंद कर लेना है। तो स्टफिंग डालने के बाद ये हल्के हाथों से दबाते हुए हमें आटे को इस तरीके से एक जगह इकट्ठा कर कर बंद कर लेना है। और फिर हम, आप चाहे तो बॉल के साइज़ का बनाना चाहते हैं, गोल गोल बनाना चाहते हैं तो आप गोल गोल बना लें, या फिर आप हल्के हाथों से दबाकर चिपटा भी कर सकते हैं, या आपको जो शेप पसंद है, जैसा शेप बनाना चाहते हैं, तिकोना लंबा, वैसा आप बना सकते हैं। तो मैं गोल गोल ही बनाऊंगी, बस इसे मैं दोनों हाथों से यानी उलट पलट कर दोनों साइड से हल्की हल्की हाथों से दबा दूंगी। और ये मेरा रेडी है पीठा। तो इसी तरीके से हम सारे बनाकर तैयार कर लेंगे। और देख सकते हैं चारों साइड से बिल्कुल भी नहीं फटा है। तो इसी तरीके से मैंने चारों बनाकर तैयार कर ली है। तो सबसे पहले इसे हम पका लेते हैं। आप चाहे तो इसे स्टीम भी कर सकते हैं या फिर इस मेथड से भी बना सकते हैं। बहुत ही आसान है ये मेथड। तो बस पानी को आपको उबाल लेना है और उबलते पानी में आपको इसे डालना है यानी पीठा को। तो पीठा डालने के बाद हमें इसे मिनिमम पाँच से सात मिनट पकाना है हाई मीडियम फ्लेम पर। आप चाहे तो ढककर भी पका सकते हैं या फिर बिना ढके भी पका सकते हैं। जैसे ही ये पकने लगती है तो क्या होता है, अभी जब आप पीठा डाले हैं तो नीचे बैठ गई है और जब ये पक जाती है ना तो वो ऊपर आ जाती है यानी तैरने लगती है। तो आप समझ सकते हैं या समझ जाइएगा कि आपका पीठा बनकर तैयार है। तो देख सकते हैं पाँच से सात मिनट में हमारी पीठा बिल्कुल पककर तैयार है और बिल्कुल ऊपर आ गई है पानी की सतह पे। तो पीठा रेडी है। तो इसी तरीके से हम इसका पानी निकालते हुए एक प्लेट में निकाल लेना है। तो हाँ इस बात का भी खास ध्यान रखें, जब भी आप पीठा निकालें तो एक के एक ऊपर नहीं रखें, यानी एक के ऊपर एक नहीं रखना है, नहीं तो क्या होगा, अभी पीठा गीली है, पानी से निकली हुई है तो चिपक भी सकता है एक दूसरे के ऊपर, इसलिए आप अलग अलग ही रखें बिल्कुल, जब तक कि ये ठंडा ना हो जाए तब तक आपको अलग ही रखना है। तो बचे हुए पानी में हम थोड़ा पानी कम लग रहा था इसलिए मैं इसमें और पानी डाल रही हूँ और बचे हुए पीठा को भी हम यानी पका लेंगे, उबाल लेंगे। तो बस इसी तरीके से आप बड़ी आसानी से ये पीठा बनाकर तैयार कर सकते हैं। है ना बहुत ही आसान, बिल्कुल भी झंझट नहीं है, बस छोटे छोटे बातों का ध्यान रखना पड़ता है। तो इसी तरीके से मैंने 2 कप आटे से मैंने 8 पीठा बनाकर तैयार करी हूँ और देखिए फाइनली इसे भी मैंने डाल ली है। जैसे ही उबाल आने लगेगा तो फिर इसे भी हम ढककर यानी पका लेंगे 5 से 7 मिनट तक। ज़्यादा भी हमें नहीं उबालना है। तो 5 से 7 मिनट बाद इसे भी मैंने निकाल लिया है और देख सकते हैं फाइनली हमारा पीठा बनकर तैयार है। और इसे मैं कट करके भी दिखाऊंगी। तो पीठा हमारी थोड़ी ठंडी हो गई है और ये देखिए मैं चक्कू से कट के दिखाती हूँ और स्टफिंग बिल्कुल अंदर तक चारों साइड फैली हुई है। और ये देखिए है ना बहुत ही मज़ेदार, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप लोग बताइएगा आप लोगों की ये मीठी पीठा कैसे बनी। तो स्टफिंग दिखा देती हूँ, ये देख सकते हैं चारों साइड स्टफिंग है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि कहीं स्टफिंग है कहीं नहीं है। तो इसी तरीके से बना के खा सकते हैं। तो बनाइए, खाइए और कमेंट्स बॉक्स में बताइए कैसी आप लोगों की पीठा बनी।